Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूँ प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूँ आपके लिए एक ऐसी धांसू तकनीक जिसके बाद कोई अंग्रेजी आपको बोलने से रोक के दिखाए। जी हाँ, इस वीडियो को देखने के बाद और साथ में याद करने के बाद, जी हाँ याद करने के बाद, बड़ा मुश्किल काम बोल दिया, नहीं नहीं, बहुत आसान हो जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद जो words और उनके उच्चारण और उनके इस्तेमाल मैं बताऊंगी, उनको याद कर लेने के बाद आप अंग्रेजी ना बोल सके ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा एक बात बताइए, अगर मैं आपको सेब दिखाऊं और पूछूं ये क्या है, आप क्या कहेंगे? ये सेब है। अगर बोलूं अंग्रेजी में नाम बताओ, कहेंगे एप्पल है। अरे ये भी कोई पूछने की बात है? पूछने की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने उसे बचपन से देखा है, हमें पता है उसे सेब कहते हैं। तो क्यों ना इसी तरीके को अंग्रेजी में भी अपनाया जाए कि आप शब्दों को देखें और आपको पता चल जाए कि अच्छा इसकी इंग्लिश तो ये होती है, अच्छा इसकी वाली तो इंग्लिश ये होती है, क्यों ना ऐसे अंग्रेजी सीखी जाए। तो चलिए इस तकनीक से आज हम लोग अंग्रेजी सीखेंगे। करना आपको कुछ नहीं है, मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहना है, जो पढ़ाऊंगी उसे ध्यान से पढ़ लेना है और वीडियो खत्म होते तक अपने आप से वादा करिए कि शब्द यहाँ याद करके ही जाने हैं। और जाते के बाद, वीडियो खत्म होने के बाद वीडियो को कर देना है शेयर अपने सारे दोस्तों रिश्तेदारों के साथ जिनके लिए आपको लगता है कि उनके लिए भी वीडियो काम की होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि ऐसी धांसू टेक्निक्स की वीडियो आप मिस ना कर दें। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये वीडियो और इसके जैसी ढेर सारे वीडियोस डायरेक्टली अपने मोबाइल पर पाने के लिए, वो भी निःशुल्क, जी हाँ फ्री। ये वीडियोस डायरेक्टली आपके मोबाइल, आपके व्हाट्सएप तक डिलीवर हो सकती हैं। बस एक बार व्हाट्सएप करके देखिए। आप कर सकते हैं हमें follow Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, Helo, सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के वीडियो। बने रहिएगा वीडियो के एंड तक और मेरे साथ ही बोलते जाइएगा, याद करके ही वीडियो से निकलिएगा। चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले शब्द हैं के, का, की। जहां भी ये तीन शब्द आपको दिखें, जी हाँ, जहां भी ये तीन शब्द आपको दिखें, कौन कौन से? के, का, की, ये तीनों ट्रांसलेट होकर के क्या हो जाएंगे? ऑफ। जी हाँ, ये तीनों ट्रांसलेट होकर के क्या हो जाएंगे? ऑफ। मतलब आपने बिल्कुल आंख बंद करो और इसका ट्रांसलेशन कर दो ऑफ। चलिए इस्तेमाल देखें। कवर ऑफ मोबाइल, मोबाइल का cover, cover of mobile, mobile का कवर। Simple, easy.
मेरे साथ रिपीट करिए, के, का, की, जहां भी दिखे वहां कर दो ऑफ। चलिए बढ़ते हैं आगे। और, और मतलब एंड, ये तो आसान सा है, और मतलब एंड। चलिए इस्तेमाल देखें। मोबाइल एंड कंप्यूटर, मोबाइल और कंप्यूटर, मोबाइल और कंप्यूटर, मोबाइल एंड कंप्यूटर। राम और श्याम, सीता और Geeta, Ram and Shyam, Sita and Geeta. Clear? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है एक। एक जहां भी आपको दिखे आप दो काम कर सकते हैं, मतलब आपको जहां एक दिखे आप वहां दो काम कर सकते हैं। आप उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं या तो अ से या तो वन से, मतलब अ या वन। इसको अ पढ़ते हैं, कई लोग इसको ए पढ़ते हैं, आप इनिशियली पढ़ सकते हैं ए, ए या वन। एक जहां भी दिखे ए या वन। चलिए इस्तेमाल देखें। अ कप ऑफ कॉफी, एक कप कॉफी, मतलब तो सेम है, एक cup coffee, a cup of coffee. चलिए देखते हैं वन के साथ क्या हो। वन कप ऑफ कॉफी, मतलब देखिए यहां पे भी सेम है, एक cup coffee, one cup coffee, एक cup coffee, a cup of coffee, एक कप कॉफी। फर्क क्या है? फर्क समझिए। वन जो है वो नंबर है और अ जो है यानी कि ए जो है वो अल्फाबेट है, इतना ही फर्क है। जी हाँ, तो जहां भी दिखे एक आप डाल सकते हैं ए या वन, दोनों में से कुछ भी चलेगा। चलिए मेरे साथ रिपीट करिए, जहां भी दिखे एक करना है अ या वन। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है तक। अगला है तक। ये जहां भी दिखे कर देना है टिल या अप टू। जहां भी दिखे तक वहां कर देना है टिल या अप टू। चलिए इस्तेमाल देखें। टिल मंडे यानी कि सोमवार तक, टिल मंडे यानी कि सोमवार तक, टिल घाटकोपर यानी कि घाटकोपर तक। ये गाड़ी कहाँ जा रही है? दिल्ली तक, मतलब अप टू दिल्ली। क्लियर? या टिल मंडे यानी कि सोमवार तक। अप टू फिफ्टी परसेंट यानी कि पचास प्रतिशत तक। अप टू फिफ्टी परसेंट यानी कि पचास प्रतिशत तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है मे। जहां भी दिखे मे आपने कर देना है इन। जहां भी दिखेगा मे आपने कर देना है इन। इस्तेमाल देखिए। दिस इज इन पैकेट, यह पैकेट में है। दिस इज इन पैकेट, यह पैकेट में है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है है। जहां भी दिखे है वहां कर देना है इज।
जहां भी दिखेगा है वहां कर देना है क्या? इज। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। My name is Sanjeev, मेरा नाम संजीव है। My name is प्रीति, मेरा नाम प्रीति है। My name is Aditya, मेरा नाम आदित्य है। क्लियर है? जहां भी दिखे है वहां कर देना है इज। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है तुम, आप, तुम सब या आप सब। ये चारों जहां दिखे, चारों के बदले एक शब्द अंग्रेजी का, वो है यू। जी हाँ, हिंदी में हम लोग सबके लिए अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे जो हमसे छोटे हैं उनके लिए तुम, जो दोस्त हैं उनके लिए भी तुम, और जो बड़े हैं उनके लिए आप। तो अगर दोस्त हैं तो तुम सब, और अगर बड़े हैं तो आप सब। पर अंग्रेजी में एक ही शब्द है इन सब चीजों के लिए, वो है you, Y O U, you. You are studying, आप पढ़ रहे हैं या तुम पढ़ रहे हो। आप पढ़ रहे हैं या तुम पढ़ रहे हो। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है कि यानी कि दैट। कि यानी कि दैट, जहां भी दिखे कि वहां कर दो दैट। चलिए इस्तेमाल देखें। I want to say that, मैं यह कहना चाहता हूं कि। I want to say that, मैं यह कहना चाहता हूं कि। इसके आगे आप अपना सेंटेंस ऐड कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है ताकि यानी कि सो that. ताकि यानी कि सो that. इस्तेमाल देखिए, so that I can go, ताकि मैं जा सकूं। मतलब इसके पहले कुछ एक सेंटेंस होगा, जैसे मेरे लिए टैक्सी बुलाओ ताकि मैं जा सकूं। Call a taxi for me so that I can go. इसके पहले एक छोटा सा सेंटेंस है, उसके बाद देखिए ये सेंटेंस अगर आपने याद रखा तो काम sorted. So that I can go, ताकि मैं जा सकूं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है यह। जहां भी दिखे यह, वहां या तो होगा इट या तो होगा दिस। कैसे डिसाइड करें कहाँ पे यूज करना है इट, कहाँ पे यूज करना है दिस? चलिए देखते हैं कैसे डिसाइड करें। जहां भी आपको नॉन लिविंग थिंग दिखे, नॉन लिविंग थिंग मतलब निर्जीव वस्तुएं, जैसे बोतल, प्लास्टिक, ये सारी चीजें, जहां पे आपको निर्जीव वस्तुएं दिखें, या तो एनिमल्स दिखें यानी कि जानवर दिखें, जैसे दिस इज माई पेन। अब कलम क्या है? निर्जीव वस्तु है, तो यह मेरी कलम है। इट इज माई पेन, यहाँ पे इट इज होगा, ठीक है, दिस इज नहीं होगा, इट इज होगा। इट इज माई पेन, यह मेरी कलम है। इट इज माई पेन, यह मेरी कलम है। अब दिस का कहाँ इस्तेमाल करें? जहां पे आपको मेल दिखे, फीमेल दिखे या न्यूटर जेंडर दिखे। न्यूटर जेंडर बच्चे को कहते हैं, बच्चे जब गोदी में होते हैं ना तब तक उनको न्यूटर जेंडर कहते हैं। मेल, फीमेल या न्यूटर जेंडर जब भी देखे आपने इस्तेमाल करना है दिस।
कैसे, चलिए देखते हैं। This is Rohan, यह रोहन है। आप अपने किसी दोस्त को अपने मम्मी पापा से मिलवाते हैं तो क्या बोलते हैं? आ, मम्मी ये आदित्य है, मतलब मम्मा this is Aditya, मतलब आदित्य क्या है, ये मेल है, तो हम लोग इस यहाँ पे हमने दिस का यूज किया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है वह। वह जहां पे भी दिखे या तो होगा ही या तो होगा दैट। वह जहां पे भी दिखे या तो आपने लगाना है ही या तो आपने लगाना है दैट। कैसे, चलिए देखते हैं। He is Rahul, वह राहुल है। He is Rahul, वह राहुल है। That is my bag, वह मेरा बैग है। तो ये वाला जो वह है और उसका मतलब जब दैट कब होगा, समझने वाली बात है, जब अगेन हम लोग किसी निर्जीव वस्तु की बात करेंगे। जैसे that is my bag, यानी कि बैग जो है वो निर्जीव वस्तु है, नॉन लिविंग थिंग है, तो वह मेरा बैग है, तो वहां पे क्या हो जाएगा, that is my bag. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है था, थे, थी। जहां पे भी आपको दिखे ये तीनों, था, थे, थी, आपने लगा देना है या तो वॉज या तो वर। क्या लगा देना है? वॉज या तो वर। इसको वेयर पढ़ते हैं कई लोग, but it is not where. कृपया जब अंग्रेजी बोले तो अपने उच्चारण का भी थोड़ा ख्याल रखें। तो वॉज और वर, था, थे, थी, वॉज, वर। चलिए देखिए इस्तेमाल। ये वॉज के वॉज कब कब यूज होगा, जहां पे भी आपको था, थे, थी दिखे वहां पे आपको वॉज कब कब इस्तेमाल करना है। सबसे पहले आई, ही, she, it और नेम, ये पांचों चीजें जहां पे होंगी वहां पे वॉज लग जाएगा। जैसे I was, he was, she was, it was. और नेम का मतलब, नेम का मतलब कोई भी नाम, जैसे Riya was. He was going, वह जा रहा था। He was going, वह जा रहा था। अब जहां पे आपको था, थे, थी दिखे और आपने वर यूज करना है, कैसे डिसाइड करेंगे? जहां पे भी आपको you, we और दे दिखे, जैसे you were, we were, they were, they were going, वे जा रहे थे, दे वर गोइंग, वह जा रहे थे या वे जा रहे थे। देखा आपने, थे का इस्तेमाल हो गया यहाँ पे। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है लिए। जहां भी आपको लगाना हो लिए वहां कर दीजिए फॉर। जहां भी आपको लगाना है लिए वहां कर दीजिए for. This is for me, यह मेरे लिए है। This is for me, ये मेरे लिए है। This is for you, ये तुम्हारे लिए है। This is for them, ये उनके लिए है। This is for mom, ये मम्मी के लिए है। This is for dad, ये पापा के लिए है। क्लियर है? लिए जहां पे भी आपको दिखे वहां लगाना है फॉर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है पर। पर जहां पे भी दिखे वहां हो जाएगा ऑन। पर जहां पे भी दिखेगा वहां पे हो जाएगा ऑन। चलिए इस्तेमाल देखें। Book is on the table, पुस्तक मेज पर है। Book is on the table, पुस्तक मेज पर है।
अगला है केवल। केवल जहाँ दिखे वहाँ लगा देना है ओनली। मेरे साथ रिपीट करिए, केवल जहाँ पे भी दिखे वहाँ पे लगा देना है ओनली। चलिए इस्तेमाल देखें। ओनली ही कैन डू, केवल वही कर सकता है। ओनली ही कैन डू, केवल वही कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है सदा या हमेशा। जहाँ पे भी ये दो शब्द दिख जाएँ मतलब होता है ऑलवेज। सदा या हमेशा मतलब ऑलवेज। ही ऑलवेज स्टडीज, वह हमेशा पढ़ाई करता है। ही ऑलवेज स्टडीज, वह हमेशा पढ़ाई करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है साथ। साथ का मतलब होता है विथ। साथ का मतलब होता है विथ। इस्तेमाल देखें। कम विथ मी, मेरे साथ आओ। कम विथ मी, मेरे साथ आओ। अगला है उसका, उसकी या उसके। जहाँ पे भी ये तीनों शब्द दिखे आपको दो चीजें मिलेंगी, या तो हिज या तो हर। ये दोनों में से कोई एक आपको इस्तेमाल करना है। कैसे इस्तेमाल करना है चलिए आगे बताती हूँ। उसके पहले थोड़ा सा जान लीजिए। हर जो है वो हमेशा फीमेल के लिए यूज होता है, यानी कि महिलाओं के लिए यूज होता है, और हिज जो है वो हमेशा पुरुषों के लिए यूज होता है। चलिए इस्तेमाल देखें। हिज मोबाइल इज न्यू, उसका मोबाइल नया है। His mobile is new, his का मतलब किसी पुरुष के बारे में बात करें, किसी मेल मेंबर के बारे में बात कर रहे हैं। हिज मोबाइल इज न्यू यानी कि उसका मोबाइल नया है। हर स्कूटी इज ओल्ड, उसकी स्कूटी पुरानी है। यहाँ पे हर का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब फीमेल के बारे में बात कर रहे हैं। ये अंडरस्टूड है, ये देख के आपको पता चल जाना चाहिए। हिम लिखा है तो भैया किसी मेल के बारे में बात हो रही है, हर लिखा है मतलब किसी फीमेल के बारे में बात हो रही है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है बाद। जहाँ भी आपको दिखे बाद, आपने कर देना है आफ्टर। बाद मतलब आफ्टर। इस्तेमाल देखें। After lunch I will go, lunch के बाद मैं जाऊँगा। After lunch I will go, lunch के बाद मैं जाऊँगा। क्लियर है? तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे बहुत सारे words हैं जो मैं टाइम टू टाइम लेते आऊंगी। अगर आप मुझे कमेंट करके बताएँगे कि हाँ मैम ऐसे वीडियोस और चाहिए। वीडियोस पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आ जाने चाहिए ताकि मुझे भी थोड़ी इंस्पिरेशन मिले कि भाई नहीं चलो और ऐसी वीडियोस बनाते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि फ्री है ना। और ऐसे वीडियोस हमारे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट पे आइए, ऐसे वीडियोस और इसके ऐसे ढेर सारे वीडियोस निःशुल्क आपके मोबाइल तक डिलीवर होंगी। क्लियर है? उसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी कोर्स साढ़े छः घंटे में angreji bole को अभी तक नहीं देखा है तो जल्दी से इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके अपने फ़ोन पे मंगा लीजिए, बिल्कुल फ्री है। उसके ऊपर बेस्ड ये ई बुक है। अगर आपको ये ई बुक चाहिए और इसकी सैंपल चाहिए, उसके लिए भी व्हाट्सएप पे अभी लिख करके भेजिए कि मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए और उसकी ई बुक की सैंपल चाहिए। ये लिख के भेज दीजिए, आपको तुरंत वीडियो डिलीवर हो जाएगी और उसके साथ ई बुक की सैंपल भी डिलीवर हो जाएगी। बाकी आपकी मर्जी, आप देख के सीख लीजिए।
उसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे प्रीमियम spoken english course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। किस कोर्स कितने दिनों का है, क्या मिलेगा, बुक्स मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी, नोट्स मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, सारी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएंगी। तो डू गो एंड इंक्वायर। इसके साथ ही अगर आपको लगता है कि आपकी बेसिक ग्रामर जो है वो ठीक नहीं है, बेसिक इंग्लिश की ग्रामर आपने ठीक करनी है क्योंकि आपको देना है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स यानी कि एंट्रेंस एग्जाम, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। बड़ा ही फायदेमंद कोर्स है। बेसिक आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बाकी एडवांस की तो बाद की बात है, पर बेसिक जो है वो बहुत मजबूत हो जाएगा। और हमेशा से कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर करना है भैया, बेस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। तो ये कोर्स के लिए इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइन किया हुआ बच्चों के लिए, specially for kids, English grammar की कोर्स। जी हाँ, बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं है, पर ये खेल खेल में बच्चों को कैसे सिखाते हैं वो कोर्स ये वाली आपको बताएगी। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है हमारा कॉम्बो कोर्स जो कि है स्कूल गोअर्स के लिए। आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, अगर आपको इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग फॉर स्कूल यानी कि ऐसे writing, letter writing, application writing, notice writing, email writing, poster writing, advertisement writing, ऐसी कोई भी राइटिंग जो आपके सिलेबस में है वो आपको इसमें लिखना सिखाया जाता है। कैसे 10 में 10 और 5 में 5 और 4 में 4 लेके आते हैं ये आपको इसमें बताया जाता है। और साथ ही साथ इंग्लिश ग्रामर तो कराया जाता ही है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जिन्हें एंट्रेंस एग्जाम देनी है ताकि उनकी जॉब हो जाए या किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाए, तो अंग्रेजी को आप ओवरलुक तो कर नहीं सकते। ये है हमारा प्रीमियम कॉम्पिटिटिव English Course जो कि है बिल्कुल प्रीमियम सा कोर्स जो आपकी पूरी पूरी अंग्रेजी के सिलेबस को कवर कराता है। आसी, vocabulary, grammar and what not, ये सारी चीज़ें इसमें कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे क्लियरली कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके ज़रूर भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पे सही जानकारी पहुंचा पाएं। अगर आपने इंक्वायरी कर ली है तो कृपया 24 से 48 घंटों की प्रतीक्षा करें। कतार बड़ी लंबी होती है। अगर आपने मैसेज कर दिया है आपको रिप्लाई ज़रूर आएगा, इसके लिए निश्चिंत रहे, घबराने की बात बिल्कुल नहीं है। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned.